Agra में 7 बार की जिला स्तरीय बैडमिंटन खिलाड़ी और राज्य स्तरीय खिलाड़ी राधा ठाकुर आज मुफलिसी में अपना बैडमिंटन बेचने को मजबूर है। दरअसल कोरोना के चलते उनके भाई और पिता की नौकरी चली गई, जिसके चलते अब वो अपना बैडमिंटन तक बेचने को मजबूर है।
हाथ में अपना बैडमिंटन का रैकेट पकड़े ये है 20 साल की बैडमिंटन खिलाड़ी राधा ठाकुर। राधा Agra में 7 बार जिला बैडमिंटन चैंपियन रही है। राधा ठाकुर कई राज्य स्तरीय और राष्ट्रीय चैंपियनशिप में प्रतिभाग कर चुकी हैं। इस समय राधा बैडमिंटन की राष्ट्रीय टीम की सदस्य भी हैं। लेकिन बैडमिंटन की चैंपियन खिलाड़ी राधा ठाकुर मुफलिसी में अपना रैकेट बेचने के लिए मजबूर हो गई। दरअसल लॉकडाउन में पिता राजेंद्र और भाई संजू सिंह की नौकरी छिन गई है। टूर्नामेंट जीतकर जो पैसा मिल जाता था वो भी नहीं मिल रहा। घर में खाने पीने तक की दिक्कत हो गई। राधा का कहना है कि रैकेट बेचने से ज्यादा ना सही, लेकिन 2 दिन के खाने का तो इंतजाम हो ही जाएगा। बता दें कि राधा Agra के सदर थाना क्षेत्र के नंद टॉकीज चौराहे के पास एक कमरे के मकान में माता, पिता और भाई के साथ रहती है। लॉकडाउन से 1 महीने पहले ही भाई की नौकरी मुंबई में एक निजी कंपनी में लगी थी। लॉकडाउन के बाद कंपनी ने उसे नौकरी से निकाल दिया। पिता Agra में ही एक निजी कंपनी में काम करते थे, उनकी नौकरी भी छूट गई। 4 सदस्यों के परिवार में आमदनी शून्य हो गई। जो थोड़ी बहुत जमा पूंजी थी वो खर्च हो गई और अब कोई उधार भी नहीं दे रहा। घर में एक गाय है और अब उसके चारे के लिए भी पैसे नहीं है। कोई सदस्य बीमार हो जाए तो दवा कहाँ से लाएं? ये बहुत ही दुख भरा निर्णय है, लेकिन रैकेट बेचने के सिवाय कोई चारा नहीं है। इससे ज्यादा न सही, लेकिन 2 दिन का खर्च तो निकल ही जाएगा।
सर, इस लॉकडाउन में खासकर मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई है। मेरे फादर की जॉब चले गई, भाई की जॉब चले गई और सर जितना भी सेव किया था हम लोगों ने वो सब इस लॉकडाउन में चला गया, जितना भी हम लोगों ने किया था। सर इसलिए नौबत आई क्योंकि मेरे पास कोई ज़रिया ही नहीं था कुछ करने का, कहीं कोई उधार देने को तैयार ही नहीं है सर। और इसलिए मैंने सोचा कि रैकेट बेचना ही लास्ट ऑप्शन होगा, थोड़ा बहुत होगा जिससे कि थोड़े बहुत जो पैसे आएंगे वो घर का खर्चे के लिए तो चलेंगे ही चलेंगे।
क्या परेशानी सामने आई है आपको?
सर ज़्यादातर पैसों की प्रॉब्लम आई, खाने पीने की प्रॉब्लम आई, घर में एक गाय है सर, उसके चारे के लिए प्रॉब्लम आई क्योंकि उसको खिलाना बहुत ज़रूरी है। तो सर इसलिए प्रॉब्लम है क्योंकि जब पैसे ही नहीं होंगे तो हम ये सब चीज़ नहीं ले सकते ना। तो पैसे ही होंगे तभी तो मैं कुछ चीज़ लेने जाऊँगी, तभी तो मुझे कोई सामने वाला देगा। जब मेरे पास पैसे ही नहीं होंगे तो कोई कहाँ से कुछ दे देगा मुझे।
राधा ठाकुर ने अब UP की Yogi और केंद्र की मोदी सरकार आर्थिक सहायता की गुहार लगाई है। राधा कहती है कि जब Yogi जी और मोदी जी बेटियों के लिए इतना कुछ करते हैं तो वो जरूर मेरी मदद करेंगे।
सर बता नहीं सकती, मेरी माँ ने मेरे लिए कुंडल बेचे थे सोने के, मेरे लिए खेलने के लिए।
बस सर करते हैं, वो बोलते हैं कि हम कर लेंगे, तू बस खेल। पर अब सर ये लगता है कि सब बेकार है खेलना, क्योंकि इतने लेवल पे जाने के बाद कोई सपोर्ट नहीं, कुछ नहीं, तो फिर सर रोना आ ही जाता है सर।
अब क्या चाहते हैं सरकार से, क्या आपके लिए किया जाए?
जी सरकार से मैं बोलती हूँ कि थोड़ा बहुत मुझे खेल में सपोर्ट करिए आप, क्योंकि खेलने में सर बहुत खर्चा आता है बैडमिंटन में। सर बहुत बैडमिंटन में बहुत खर्चा है, आपका टूर्नामेंट का, आने जाने का, सबका खर्चा है। और सर क्योंकि मेरी घर की इतनी अच्छी स्थिति नहीं है कि मैं बैडमिंटन खेल पाऊँ, फिर भी मेरे घर वाले खिला रहे हैं, क्योंकि बैडमिंटन ऐसा गेम है कि जहाँ पर आपके मंथली 4-5 हज़ार तो जाने ही जाने हैं।
राधा की समस्या सामने आने पर जिला बैडमिंटन एसोसिएशन भी मदद को आगे आया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष विनोद शीतलानी ने कहा कि देश और राज्य स्तर की प्रतियोगिता में शहर का नाम रोशन करने वाली राधा की दिक्कतों को दूर किया जाएगा। उन्हें एसोसिएशन की ओर से आर्थिक सहयोग के साथ उनके पिता या भाई में से किसी एक की प्राइवेट नौकरी की व्यवस्था भी की जाएगी।
एक्चुअल में हम लोगों को पता लगा तो हम लोग आए थे इधर और कुछ हमने मतलब इसको सांत्वना ही दी है कि जो एसोसिएशन से हमारा होगा वो हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे। कुछ हमने किया भी है और हमारे पूरी टीम ने मिलकर इसका पूरा सहयोग करने का मदद करेंगे, सहयोग करेंगे।
वहीं अंतर्राष्ट्रीय सीनियर बैडमिंटन खिलाड़ी अरविंद कुमार मेहता का कहना है कि होनहार खिलाड़ी के सपनों को हम टूटने नहीं देंगे और आर्थिक रूप से कमजोर हर खिलाड़ी की मदद हम जरूर करेंगे।
देखिए, सरकार तो जो कुछ कर रही है बहुत कुछ कर रही है, पर इसमें हम लोगों को भी ज़रूर विचार करना चाहिए। जो एल्डर पर्सन्स हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, उनको इन विषयों पे ज़रूर सोचना चाहिए। आपस में बात करके इस विषय को इसलिए सोचना चाहिए कि वो जो यंग बच्चे हैं उनका फ्यूचर क्या है आगे, जो आगे बढ़ना चाहते हैं, कोई टूर्नामेंट ना होने की वजह से वो अपना कोई प्रदर्शन नहीं कर पा रहे। तो हम ये चाहेंगे कि जो सीनियर्स प्लेयर्स हैं वो आपस में इस विषय पर चर्चा करें और कुछ फाइनेंशियली भी उन बच्चों की मदद करें जो कि फाइनेंशियली इतने अच्छे नहीं हैं, सुदृढ़ नहीं हैं।
आपको बता दें कि राधा ठाकुर 7 बार की जिला चैंपियन है। राधा ठाकुर ने first senior major badminton championship 2019 की runner up, UP state senior badminton championship 2020 की runner up, UP state first senior major badminton tournament 2018 की semifinalist singles, UP state first senior major badminton tournament 2019 की सेमीफाइनलिस्ट डबल सहित कई प्रतियोगिता में प्रतिभाग कर शहर का नाम रोशन किया है। लेकिन अब मुफलिसी में उसे मदद की दरकार है। Punjab Kesari टीवी के लिए Agra से बृजभूषण की रिपोर्ट।